अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको अपनी हेल्थ सुधारने के बारे में जानकरी देते रहें आज के एपिसोड में हम जानेंगे कैसे जरुत से ज़्यादा नीबू का सेवन आपकी सेहत को खराब कर सकता है ज़्यादा नीबू का सेवन आपका पेट खराब कर सकता है नीबू पानी अकसर पेट के लिए बेहत फायदेमंद होता है मगर पानी में बहुत अधिक नीबू निचोडने से गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लेक्स डिसीज जी आई आर्डी और एसिड रिफ्लेक्स जैसी समस्याई हो सकती है जी आई आर्डी और एसिड रिफ्लेक्स नीबू जैसे एसिड खादय परदार्तों से शुरू होते हैं और पाचन तंत्र में गड़बडी, घबराट और उल्टी का कारण बन सकते हैं दातों को नुकसान पहुचाता है नीबू नीबू अत्यदिक एसिडिक होता है इसलिए बार बार एक्सपोजर आपके दातों के एनामेल को खराब कर सकता है आपको नीबू पानी या ऐसी किसी भी चीज का सेवन करने के तुरंट बाद अपने दातों को ब्रश करने से बचना चाहिए और तुरंट साधा पानी पीना चाहिए नीबू के छिलके में कई बैक्टीरिया मौजूद होते हैं नीबू के छिलके में कई शुक्ष्मजीब होते हैं जिनमें कुछ रोगजनक भी शामिल है ये बिमारियों का कारण बन सकते हैं इसलिए कभी भी नीबू को छिलके सहीत इस्तमाल ना करें टॉंसिल्स की समस्या का कारक हो सकता है ज्यादा नीबू ज्यादा खटी चीजों या फलों का सेवन करने से गले में दर्द और टॉंसिल्स की समस्या आ सकती है इसलिए सीमित मात्रा में इसका सेवन करें Blood pressure कम करता है नीबू नीबू पानी में कई mineral elements होते हैं जो blood pressure को कम करने में फायदेमंद हो सकते हैं High blood pressure से पीडित लोगों में calcium और potassium दौनों blood pressure को कम कर सकते हैं लेकिन एक अध्यन से पता चलता है कि नीबू पानी ज़्यादा पीने से लोग hypertension का शिकार बन सकते हैं ऐसी ही स्वास्ते से जुड़ी बहत्री नौर प्योगी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को like, share और subscribe जरूर करें और bell notification on करना ना भूलें और किसी शारिरिक शमस्या यानी physical problems के solution के बारे में जानना हो तो हमारे comment section में जरूर बताएं थैंक्स ओर वाचिंग